दुनिया के सबसे बड़े ग्लिशेर पिखल रही है और कुछ छोटे द्वीपों के सामने समुद्र में डूबने का खत्रा मन्रा रहा है धुन्द से भरे पहाड और जंगल मुर्जा रही हैं, सूख रही हैं और वन्य जीव तथा दूसरी जीव प्रजातियां बदलती दुनिया के साथ तालमेल बनाई रखने के लिए जूच रही हैं ये स्पष्ट है कि इसके लिए हम इनसान जिम्मेदार हैं पृत्वी पर हमारी गतिविधियों से ऐसी गैसें वातावरण में रहा हुई हैं जो गर्मी को सोखती हैं इन्ही के कारण पिछले सौ साल में तापमान बढ़ा है ये ग्रीन हाउस गैसें गर्मी को सोखती हैं जिससे मौसम में बदलाव आता है इनसानी कतिविधियों खासकर पश्चिमी जगत में हुई और द्योगिक क्रांती के कारण नई-नई टेकनोलोजी बिकसित हुई जिससे रहन-सहन का स्तर सुधरा इस विकास को बढ़ावा दिया उर्जानी आज भी जिवाश्मी अइंधन जैसे की कोईला, डीजल और पेट्रोल उर्जा के प्रमुक स्रोध है कोईला सबसे सस्ता स्रोध है जलाने पर ये जिवाश्मी अइंधन कार्बन डायोकसाइट छोड़ते हैं कार्बन डायोकसाइट को मीथेन के साथ सबसे बड़े प्रदूशकों में गिना जाता है प्राकृतिक चक्र में कार्बन डायोकसाइट वातावरण में पेड़ों और समुद्रों द्वारा सोख ली जाती है और इसके उप उत्पाद के रूप में जन्म होता है आक्सिजन का ये चक्र लाखों साल से यूँ ही चला आ रहा है इसलिए जंगलों और महासागरों को कार्बन सिंक या कार्बन डायकसाइड को सोखने वाले कुदरती तत्व कहा जाता है ये खुदरत के अनूठे, वहनीय, मगर जीवन के नाजुक ताने बाने का चक्र है और प्रित्वी पर मौजूद सभी जीवों के जीने के लिए जरूरी है लेकिन साल तर साल तेज विकास और ओद्योगिक प्रगती के कारण उर्जा की मांग बढ़ती गई है माना जाता है कि हमारी रोजाना की खपत की असी फीसदी उर्जा हमें जीवाश्मी अइंधनों यानि फॉसिल फ्यूल से मिलती है इन में कोईला, तेल और प्राकृतिक गैस शामिल है इसके नतीजे में हर साल आठ अरब टन कार्बन डायोकसाइड और दूसरी कैसे वायू मंडल में पहुँच जाती है इस से वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा गरीब 30 प्रतिशत ज्यादा बढ़ गई ज्याददर्वनों की तबाह और समुद्रों के प्रदूशित हो जाने से प्रकृति का नाजुक रीसाइकलिंग सिस्टम बहुत दबाव में आ गया है वातावरण में कार्बन की अतरिक्त मात्रा से ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा हुआ लेकिन आईए पहले समझने की कोशिश करें कि ग्रीन हाउस प्रभाव है क्या जीवन को पालने के लिए प्रित्वी को उश्मा की जरूरत होती है अपने आप पैदा होने वाली ग्रीन हाउस गैसें जैसे सी ओ टू, मिधेन, नाइट्रेस ऑक्साइड, पानी के कण और ओजोन गर्मी को सोखने वाले तत्व हैं और सूरिय के साथ प्रित्वी की उश्मा को बनाई रखने में महत्वपून भूमिका निभाते हैं मान लीजे कि प्रित्वी एक विशाल ग्रीन हाउस है और वातावरण में मौझूद ग्रीन हाउस गैस शीशे के पैनल जैसे हैं सूरिय के किरणे प्रित्वी की सतह पर पहुँचकर इसे गर्म करती हैं प्रित्वी की गर्म सतेह सोखी हुई इस कुछ ऊश्मा को परावर्तित कर देती है. इस ऊश्मा को कार्बन डायोकसाइड और हवा में मौझूद ग्रीन हाउस गैसें सोख लेती हैं. ये एक कुद्रती घटना है. अगर ग्रीन हाउस गैसों का ये आवरण नहोता, तो प्रित्वी इतनी ठंडी हो जाती कि जीवन यहाँ पनप ही न पाता. बदकिस्मती से ये प्राकृतिक और निरंतर चलने वाला चक्र बुरी तरह प्रभावित हुआ है क्योंकि वायू मंडल में ऐसी गैसों की मात्रा दोगुनी हो गई है, जिससे हमारा ग्रह गर्मा रहा है. वैग्यानिकों के मताबिक प्रित्वी का ओसत तापमान एक सदी के दोरान लगभग दशमलव एक डिगरी सेल्सियस बढ़ गया है और ये बढ़ता ही जा रहा है. यही जलवायू परिवर्तन की मुख्य वजए है. इसी कारण मौसम का विन्यास गड़बड़ा रहा है. इससे सूखे, हीट वेव, बाड़ और चक्रवातों जैसी स्थितियां पनप रही हैं, जिससे दुनिया भर में लाखों करोडों लोग प्रभावित हो रही हैं. बाड़, सूखे, तूफान, समुधर के जलस्तर के बढ़ने वगरा से जो मुश्किलें पैदा होंगी, उनके और बेरहम जलवायू के कारण दुनिया के कुछ हसे में लोगों के लिए जीना मुश्किल हो जाएगा. तब उन्हें अपनी जगा छोड़ कर कहीं और जाना होगा. जलवायू परिवर्थन की वज़े से जब इतने सारे लोग किसी दूसरी जगा जाएंगे, तो बहुत बड़े इस्तर पर आपसी जड़पे होगें. 2003 में योरोप में देखी गई हीट वेव, अब तक गर्मियों में सबसे अधिक तापमान वाले दौर में से एक रही, जिससे सत्तर हजार से ज़्यादा लोग मारे गए. योरोप के इतिहास में ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया है. औसतन सौ साल में इतनी जबरदस्त बाढ़ें आया करती थी, मगर अब वो बार बार आने लगी है. पिशले दशक में ब्रिटिन में जो बाढ़ें आई, 2013 की बाढ़ उनमें सबसे ज्यादा पुरी थी, जिससे हजारों लाखों लोग प्रभावित हुए. हमने ब्रिटिन, योरोप और भारत में जलवायू परिवर्तन के प्रभावों का ठीक से सामना नहीं किया. तो इन जगों पर इसका बहुती नुकसान पहुचाने वाला असर होगा. ब्रिटिन की उर्जा कंपनियां पहले ही भारती उर्जा के कुशेत्र में सबसे बड़ी निवेशक बन चुकी हैं. हम चाहते हैं कि हम मिलकर और नई टेकनॉलोजीज कुशेत्र में इस्तिमाल करें. जलवायू विग्यानियों और परियावरण विशेशग्यों का मानना है कि जलवायू परिवर्तन का पूरी दुनिया पर ही बेहत नुकसान पहुचाने वाला असर होगा और विकासशील देश खासकर कम उचाई पर बसे इलाके सबसे ज्यादा प्रभावित होंगे. छुंकि वार्मिंग जब होता है तो ने केवल प्रत्वी पर होता है ये समुद्र में भी होता नुद्र का उपरumbles जाता है ताकि जो तर इसके प्रभाव से तटउ एक शैत्र जो है वो डूब में आ जाते हैं भारत की तट्रेखा 7500 किलोमीटर लंबी है और इसके सामने बहुत बड़ा खत्रा मौजूद है ये समुद्र के किनारे बसे सबसे सघन आबादी वाले इलागों में से एक है यहां 135 व्यक्ति प्रती किलोमीटर क्षेतर में रहते हैं ऐसे में समुद्र के इस तर में वृत्थी भारती तट्रे खाओं पर बसे समुदायों और इसकी पर्यावरण प्रणाली के लिए बहुत नुकसान देह साबित होगी टेरी और पर्यावरण एवं वनमंत्राले के एक अध्यायन से पता चला है कि अगर समुद्र के जलस्तर में एक मीटर का इजाफा होता है तो उस से पाँच हजार वर्ग किलोमीटर इलाका प्रभावित होगा और करीब सत्तर लाख लोगों की जिन्दगी के लिए खत्रा पैदा हो जाएगा बाढ़ और तटी एकटाव एक आम बात बन जाएंगे जिससे समुद्र के किनारे वाले हिस्सों में भारी तबाही मच जाएगी विशशग्यों का दावा है कि दुनिया भर में बढ़ता तापमान समुद्र की सतह के तापमान को भी बढ़ा देगा जिससे हमारी समुद्री परियावरण प्रणालियां बुरी तरह प्रभावित होंगी कोरल रीफ जीवन की नरसरी है और यहां मचलियों की 4000 से ज्यादा प्रजातियां बस्ती है वो वायुमंडल से कारवन डायोकसाइड को सोख कर प्रित्वी के तापमान को काईम रखने में भी एक महत्वपून भूमी का निभादी है लेकिन दुर्भाग्य से समुद्र की सतह के बढ़ते तापमान के कारण और बढ़ते प्रदूशन की वज़े से पूरी दुनिया के कोरल रीफ के सामने गंभीर खत्रा पैदा हो गया है पूरी दुनिया से ही कोरल के रंग फीके पढ़ने की भी खबरें मिल रही हैं जिससे ये जीवन्त परियावरन प्रणाली एक निर्जीव और बंजर जगा में बदलती जा रही है ऐसे में हमारे मचली पकड़ने वाले समुदाईों का ये पीडीयों पुराना पेशा खत्रे में है इस नाजुक परियावरन प्रणाली के बेनूर और बाधित होने से पूरी दुनिया में मचली पकड़ने वाले समुदाईों पर बहुत बुरा असर पड़ेगा जिसकी रोजी रोटी और पोशन संबन्धी जरूरती इसी काम पर निर्भर करती है भारती तट्रेखा के आसपास के समधायों का एक मुख्य पेशा है मचली पकड़ना और इस काम से भारत के कुल निर्यात की तीन प्रतिशत राशी भी जुटती है ग्लोबल वामिंग की वज़े से जलवायू परिवर्तन का एक और लक्षन नजर आ रहा है जिससे हिमालक शुत्र में तबाही पैदा हो रही है 2010 में लद्दाख में बादल भटा था और किदारनात की पिछले साल की त्रासदी तो आज भी हमें याद है हजारों लोगों की जाने गई थी और बहुत से लोग बेघर हुए थी इस व्यापक तबाही ने सारे दुनिया को हैरान करके रख दिया था जलवायू परिवर्तन की वज़े से बड़े बतलाव आ रहे है इससे बहुत खत्रा है और इसकी वज़े से भारी तबाही हो रही है पिछले कुछ बरसों में हमने देखा है कि हिमाले के इस क्षेतर में पानी और ग्लेशियर घट रहे हैं जिससे ग्लेशियरों से बनने वाली जीलों के किनारे तूट जाते हैं और बाढ़ा जाती है लड़ाग जैसे इलाखों में बहुत से ग्लेशियर हैं और वहां खत्रा ज्यादा है बीते बरसों के दौरान ऐसी बाड़ों का आना बढ़ा है जिससे भारी तबाही होती है और हजारों लोग प्रभावित होते हैं अचानक आने वाली बाड़ की वज़े से मैं और हमारे गाउवाले बुरी तरह प्रभावित हो रहे हैं सब लोग बाढ़ के बढ़ के बचाव के काम में लगे हैं। पिछले तीन दिन से हम बाढ़ से खुद को और अपने मवेशों को बचाने के लिए इधर उधर दोड रहे हैं और तंबुवों में रहे हैं। मौसम और दूसरे विन्यास पूरी दुन्या में बदल रही है Glacier बड़ी तेजी से पिखल रहे हैं जिससे ताजे पानी की आपूरती संकट में बढ़ जाएगी हिमाले में उुचाई पर मौजूद glacier बड़ी तेजी से पिखल रहे है ये Glacier उत्तर भारत में हमारी कुछ प्रमुक नदियों और सहायक नदियों के ताजे पानी के प्रमुक सोथ हैं ये नदियां सूखने लगी तो लाखों लोग प्रभावित होंगे इस साल फर्वरी में भारत में आंधर प्रदेश के गामों में बड़े बड़े ओले पड़े ओला वरिश्टी करीब 20 मिनट तक जारी रही जिस से फसलों, घरों और मवेशियों को भारी नुखसान पहुचा और काफी आर्थिक बरबादी हुई जलवायों में बदलाव के कारण लाखों लोगों, विशेशकर किसानों को अपनी रोजी रोटी के सामने गंभीर खत्रा मंड़ाता नजर आ रहा है हिमाचल प्रदेश और कश्मीर में बारिश समय पर नहीं हुई बढ़ता तापमान किसानों के लिए चिंता का कारण बन गया है खास कर राज्य की फल उगाने वाली पट्टियों के लिए पिछले 4-5 सालों से खुश्क मौसम रहा ये मौसम ही नहीं है बरफ पढ़ने का जबके अचनक आज रात बरफ पढ़ी इस से बहुत सार नकसान होआ है पेडों को जड़ा खत्म हो गया लेकिन अचनक बरफ पढ़ी हमने कुछ पेडों की कटाई की थी कुछी करनी थी सबसे ज़्यादा नकसान सेबों को हुआ बहुत सारे पेड गर गए जमीन में जो बीज बोय थे वो भी खराब हो गए आडू के पेड बरबाद हो गए बदाम के फूल खराब हो गए बे मौसम बर्फ बारी से सारी फस्ट में खराब हो गए सेब उगाने वाली बेल्ट को कम से कम 60 दिन तर बेहद धंडा मौसम चाहिए होता है तब ही पेड़ों पर फल लगते हैं लेकिन पिछले कुछ एक साल से हिमपात में जो कमी आई है उससे धंडे मौसम वाली ये अवधी काफी घंड कई है जो सेबों के लिए चाहिए होती है मौनसून की दौरान होने वाली जो वर्षा है उसका चक्र में गड़बढ हो रहा है कुछ क्षेत्रों में जिसमें की मद्य भारत और वेस्ट कोस्ट है पर्ष्चम तट यहाँ पर वर्षा में कमी हुई है खास तोर से जो चोकाने वाली बात ये है कि जो एक्स्ट्रीम वेधर इवेंट्स है उनकी संख्या बढ़ रही है अध्ययन से पता चला है कि बढ़ते ताप्मान के कारण भारत का चावल उत्पादन 20-50 प्रतिशत तक और गेहूं का उत्पादन 35-60 फीसदी तक घट सकता है सबसे ज्यादा असर उन किसानों पर पड़ेगा जिनकी जमीन सूखे इलाकों में है जहां खेती बारिश पर निर्भर है और जहां साल में सिर्फ एक फसल ही उगाई जाती है आज इंसान के सामने एक बेहत बड़ी चुनोती है इन गड़बडियों को कम करना और हालात के हिसाब से ढ़लना ही फौरी समाधान सभी इस तरों पर एक सामुहिक और लगातार प्रयास की जरुवत है हमारे वनों को बचाने और अधिक पेड़ लगाए जाने की तुरंत आवश्यक्ता है ताकि जहां तक हो सके संतुलन को बहाल किया जा सके जलवायू परिवर्तन का सामना करने के लिए जंगल बहुत जरूरी है बनों का कटना और आग लगना दुनिया में हो रहे कुल एमिशन यानि उत्सरजन का करीब 15 से 20 फीसदी हिस्सा पैदा करते हैं जब तक दुनिया जंगलों की कटाई को रोकेगी नहीं तब तक हम जनवायू परिवर्तन के खिलाफ संगर्ष में जीत नहीं पाएंगे हमें फॉरण ही जीवाश्मिय इंधनों का विकल्प ढूंधना होगा पवन उर्जा और सौर उर्जा जैसे उर्जा के साफ सुथरे स्रोत दुनिया के कई हिस्सों में काम्याब साबित हो रही है भारत भी नवी करणिय उर्जा की संभावना का जाइजा ले रहा है उसका लक्ष बारहवी पंचवर्षी योजना में 29,800 मेगावाट बिजली नवी करणिय उर्जा स्रोतों से पैदा करना है जिसे 2022 तक बढ़ा कर 72,000 मेगावाट तक कर दिया जाएगा उर्जाक शुथर में ब्रिटन भारत की साज्यधारी इसी लक्ष को प्राप्त करने की कोशिश का एक हिस्सा है ब्रिटन आफशोर विंडियानी तटपर चलने वाली हवा के एक शुथर में एक आगरुनी देश है और भारत सरकार भी इस दिशा में काफी दिल्चस्पी ले रही हम ब्रिटन में जौर के जरीए बनने वाली बिजली के एक शुथर में भी काफी काम कर रहे है जौर से बनने वाली उर्जा के सिलसले में हम दुनिया के सबसे बड़े देश हैं इस मामले में भारत के पास भी कुछ विकल्ब हैं भारत सरकार की नीती एकदम सपष्ट है एक जिम्मेदार राश्ट्र की तरह हम पहले ही अपनी सार्वजनिक यातायात ब्रणाली में सी एंजी इस्तिमाल करने लगे हैं पर्यावरण के प्रती अनुकूल इमारतों को बनाने की ही इजाज़त दी जा रही है और उर्जा की कम खपत करने वाले बल्बों के इस्तिमाल को बढ़ावा दिया जा रहा है हाला कि गानूनों और नीतियों की काफी एहमियत होती है पर यदि हमें बदलते मौसम के खिलाफ संघर्ष करके जीत हासिल करनी है तो लोगों की इस प्रयास में हिस्सेदारी बेहत जरूरी है आम लोग भी उर्जा कुशल बन कर कारबन उत्सरजन घटाने में मदद कर सकते है सर्वजनिक परिवहन का इस्तिमाल करके कारों का प्रियोग कम से कम किया जाए हमेशा ऐसे उत्पाद खरीदें जो इस्थानी इस्तर पर उपलब्ध हों क्योंकि इस से आपके स्टोर तक लाए जाने वाले उत्पादों पर परिवहन की शकल में खर्च होने वाली उर्जा में कटौती होगी अपने उकरणों की जाच समय समय पर करते रहें क्योंकि अकार्य कुशलो करण उर्जा बर्बाद करते हैं ज्यादा पैकिंग वाले उत्पाद ना खरीदें क्योंकि इन पर उत्पादन के चरण में काफी ज्यादा उर्जा बर्बाद होती है इस तरह कम कार्बन पैदा करने वाली एक जीवन शैली सुनिश्चित की जाए जिससे हमें पृत्वी की छिन भिन हो चुकी परियावरण प्रणालियों को बहाल करने और जलवायू परिवर्तन के प्रभावों को पलटने और सभी के लिए एक स्थिर और वहनी भविश्य सुनिश्चित करने के लिए हमें फारण मिल जुल कर कोशिश करनी होगी